नमस्कार, मैं doctor Sumit Gupta, senior consultant paediatrics, Manipal hospital, Ghaziabad. जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि अभी बच्चों में वायरल इन्फेक्शन का सीज़न चल रहा है, जिसमें Hand-foot-and-mouth disease भी कॉमन है। तो आज हम इसके बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस करेंगे। Hand-foot-and-mouth disease एक तरह का वायरल इन्फेक्शन है जो कि हाईली कॉन्टेजियस होता है और पाँच साल से छोटे बच्चों में इन्फेक्शन ज़्यादा कॉमन होता है। हालांकि हर साल इस सीज़न में इसके केसेस देखे जाते हैं, लेकिन इस साल इसके नंबर ऑफ़ केसेस थोड़े से ज़्यादा हैं। इसके लक्षणों में हाथ पैरों में रैश हो जाना और मुंह में छाले हो जाना ज़्यादा कॉमन है। कई बार ये रैश ब्लिस्टर फॉर्म में भी हो सकते हैं और कभी-कभी ये एल्बो पे, नीज़ पे या लोअर बैक पे भी एक्सटेंड कर सकते हैं। एक बच्चे से दूसरे बच्चे में डायरेक्ट कांटेक्ट के थ्रू होता है, जिसमें कि इन्फेक्टेड पर्सन के सलाइवा से, स्टूल से और रेस्पिरेटरी सिक्रीशन से इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इन्फेक्शन होने के तीन से पाँच दिन के अंदर सिम्टम अपीयर होते हैं, जिसमें पहले फीवर होना, एक दो दिन के बाद मुंह में छाले हो जाना और उसके एक दो दिन के बाद हाथ पैरों पे रैशेज हो जाना ज़्यादा कॉमन है। ये सिम्टम बच्चों में ज़्यादा देखे गए हैं एज़ कंपेयर टू एडल्ट्स, क्योंकि एडल्ट्स इस एज तक आते आते इस वायरल से एक्सपोज हो चुके होते हैं। यूजुअली फिजिकल एग्जामिनेशन सफिशिएंट होता है, इसमें किसी टेस्ट की ज़रूरत नहीं होती। ये एक सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन है जिसमें बच्चा सात से दस दिन में ठीक हो जाता है। लेकिन अगर सिम्टम दस दिन से ज़्यादा परसिस्ट कर रहे हों या बच्चे को हाई ग्रेड फीवर हो या बच्चा बहुत कम खाए, तो ऐसे में अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। Home remedies में हम क्या कर सकते हैं, तो श्योर करें कि बच्चा कुछ ओरल इंटेक लेता रहे, एटलीस्ट लिक्विड लेता रहे, जिससे कि बच्चे का हाइड्रेशन मेंटेन रहे। इसमें बच्चों में छालों में, मुंह के छालों में नमक लगने पर दर्द हो सकता है, तो बच्चे को कोशिश करें हल्का सा ब्लेंड, हल्का सा मीठा या हल्का सा ठंडा चीज़ देने की कोशिश करें। इससे बचाव के लिए हम क्या कर सकते हैं, बच्चे का हाइजीन मेंटेन रखें, उसको और बच्चों के कांटेक्ट में आने से रोकें जिनको इस तरह का इन्फेक्शन हो रहा है। बच्चे को समझाएं कि अपने हाथों को बार-बार मुंह पे न लेके जाएं। बच्चे को हैंड वॉश का ध्यान रखें और अगर बच्चे को इन्फेक्शन हो गया है तो पाँच से सात दिन के लिए बच्चे को स्कूल न भेजें। उम्मीद है Hand-foot-and-mouth disease के बारे में जो जानकारी दी है मैंने वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। Thank you.